30 जनवरी 1948 वह काला दिन है जब शाम के साढ़े पांच बजे महात्मा गांधी की गोली मारकर हत्या कर दी गई। यह दिन काला इसलिए भी है क्योंकि जहां गांधी की हत्या उनके वैचारिक विरोधी Nathuram godse ने की, वहीं गांधीवाद की कसमें खाने वालों ने अगली सुबह तक गांधीवाद की भी हत्या कर दी थी। Nathuram godse मराठी चितपावन ब्राह्मण परिवार में जन्मे थे और हिंदू राष्ट्र नाम के एक मराठी पत्र के संपादक थे। वह हिंदू महासभा के सामान्य सदस्य भी थे। युवावस्था में गोडसे ने कुछ समय राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की शाखाओं में भी बिताए थे। वैचारिक मतभेदों के कारण वह संघ से अलग हो गए थे। हिंदू महासभा सभा से गोडसे के जुड़े होने के कारण 30 जनवरी की रात को ही पुणे और मुंबई में हिंदू महासभा, आरएसएस और अन्य हिंदूवादी संगठन से जुड़े लोगों और कार्यालयों पर हमले शुरू हो। जनवरी की रात तक मुंबई में 15 और पुणे में 50 से अधिक हिंदू महासभा कार्यकर्ता, संघ के स्वयंसेवक और सामान्य नागरिक मारे दिए गए और बेहिसाब संपत्ति स्वाहा हो गई। एक फरवरी को दंगे और अधिक भड़के और अब यह पूरी तरह जातिवादी और ब्राह्मण विरोधी रंग ले चुका था। सतारा, कोल्हापुर और बेलगाम जैसे जिलों में चितपावन ब्राह्मणों की संपत्ति, फैक्ट्री, दुकानें इत्यादि जला दी गई। औरतों के बलात्कार हुए। सबसे अधिक हिंसा सांगली के पटवर्धन रियासत में हुई। हिंदू महासभा सभा से गोडसे के जुड़े होने के कारण 30 जनवरी की रात को ही पुणे और मुंबई में हिंदू महासभा, आरएसएस और अन्य हिंदूवादी संगठन से जुड़े लोगों और कार्यालयों पर हमले शुरू हो गए। डॉ कोएनराड एल्स्ट की पुस्तक why I killed the Mahatma के अनुसार 31 जनवरी की रात तक मुंबई में 15 और पुणे में 50 से अधिक हिंदू महासभा कार्यकर्ता, संघ के स्वयंसेवक और सामान्य नागरिक मारे दिए गए और बेहिसाब संपत्ति स्वाहा हो गई। एक फरवरी को दंगे और अधिक भड़के और अब यह पूरी तरह जातिवादी और ब्राह्मण विरोधी रंग ले चुका था। सतारा, कोल्हापुर और बेलगाम जैसे जिलों में चितपावन ब्राह्मणों की संपत्ति, फैक्ट्री, दुकानें इत्यादि जला दी गई। औरतों के बलात्कार हुए। सबसे अधिक हिंसा सांगली के पटवर्धन रियासत में हुई। मुंबई में स्वातंत्र्य vir sawarkar के घर पर भी हमला हुआ। सावरकर तो बच गए, लेकिन उनके छोटे भाई डॉ नारायण राव सावरकर घायल हो गए और इसी घाव के कारण सन उन्नीस सौ उनतालीस में उनकी मृत्यु हो गई। नारायण राव एक स्वतंत्रता सेनानी और एक समाज सुधारक थे, लेकिन समाज से बदले में उन्हें पत्थर ही मिल सका। उस समय तक दंगों पर प्रेस की रिपोर्टिंग पर बहुत सारी बंदिशें थीं, लेकिन एक अनुमान के अनुसार मरने वालों की संख्या हजार से कम न थी। ये सब अहिंसा को अपने जीवन का मूल मंत्र मानने वाले गांधी के नाम पर हुआ।
कोएनराड इन दंगों की तुलना सिख विरोधी दंगों से करते हैं। वे लिखते हैं कि जहां सिख विरोधी दंगों की सच्चाई देश वाकिफ है, वहीं महाराष्ट्र के इन दंगों की न कभी कोई चर्चा हुई और न किसी को कोई सजा मिली। ऐसा प्रतीत होता है कि महात्मा गांधी की हत्या को कांग्रेस के अंदर के ही एक धड़े ने एक राजनीतिक मौके के तौर पर देखा। गांधी के हस्तक्षेप से नेहरू प्रधानमंत्री तो बन गए थे, लेकिन पार्टी में उनकी खास नहीं चलती थी। कांग्रेस के दक्षिणपंथी हिंदूवादी धड़े के नेता सरदार पटेल थे। पटेल की कांग्रेस संगठन में जबरदस्त पकड़ थी, लेकिन सरदार पटेल के गृहमंत्री रहते हुए एक धुर दक्षिणपंथी द्वारा गांधी की हत्या हुई थी। नेहरू के करीबी नेताओं ने खुलेआम सरदार पर गांधी की सुरक्षा में लापरवाही बरतने का आरोप लगाया। कुछ लोगों ने दबी जुबान में सरदार को इस षड्यंत्र का हिस्सा तक बता दिया। कांग्रेस के अंदर के दक्षिणपंथियों को पछाड़ने के लिए नेहरू ने गांधी की हत्या को एक हथियार के रूप में इस्तेमाल किया। इसकी परिणाम सन 1950 में दिखा, जब दक्षिणपंथी माने जाने वाले पुरुषोत्तम दास टंडन को हटाकर नेहरू स्वयं ही कांग्रेस अध्यक्ष बन बैठे। यही कांग्रेस के अंदर नेहरू युग की औपचारिक शुरुआत थी। नेहरू ने गांधी की हत्या को कांग्रेस के अंदर ही नहीं, बल्कि बाहर के प्रतिद्वंदियों को निपटाने के लिए भी इस्तेमाल किया। मनोहर मलगांवकर की पुस्तक the man who killed Gandhi में गोडसे के वकील एल बी भोपतकर बताते हैं कि तत्कालीन सरकार के विधि मंत्री डॉ भीमराव अंबेडकर ने निजी रूप से उन्हें बताया था कि सबूत न होने के बावजूद नेहरू हर कीमत पर सावरकर को इस हत्याकांड से जोड़ना चाहते थे, क्योंकि एक बार गांधी हत्याकांड में सावरकर गिरफ्तार हो जाते तो उनकी राजनीतिक चुनौती हमेशा के लिए समाप्त हो जाती। पूरे मुकदमे के दौरान पुलिस सावरकर के विरुद्ध किसी भी तरह का प्रमाण पेश करने में नाकाम रही, लेकिन आज भी सत्तर वर्ष बाद भी नेहरूवियन सेकुलरिज्म के पैरोकार सावरकर को गांधी हत्या में सह अभियुक्त बताते नहीं थकते। होम मत विमत बापू की हत्या गोडसे ने की, लेकिन अगली सुबह गांधीवादियों ने गांधीवाद को ही मार डाला। मत विमत बापू की हत्या गोडसे ने की, लेकिन अगली सुबह गांधीवादियों ने गांधीवाद को ही मार डाला। गांधी की हत्या उनके वैचारिक विरोधी Nathuram godse ने की। वहीं गांधीवाद की कस्में खाने वालों ने अगली सुबह तक गांधीवाद की भी हत्या कर दी। मुकुल कुमार मिश्रा, जनवरी 1948। वह काला दिन है जब शाम के साढ़े पांच बजे महात्मा गांधी की गोली मारकर हत्या कर दी गई। यह दिन काला इसलिए भी है क्योंकि जहां गांधी की हत्या उनके वैचारिक विरोधी Nathuram godse ने की, वहीं गांधीवाद की कस्में खाने वालों ने अगली सुबह तक गांधीवाद की भी हत्या कर दी थी। Nathuram godse मराठी चितपावन ब्राह्मण परिवार में जन्मे थे और हिंदू राष्ट्र नाम के एक मराठी पत्र के संपादक थे। वह हिंदू महासभा के सामान्य सदस्य भी थे।
युवावस्था में गोडसे ने कुछ समय राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की शाखाओं में भी बिताए थे। वैचारिक मतभेदों के कारण वह संघ से अलग हो गए थे। हिंदू महासभा सभा से गोडसे के जुड़े होने के कारण 30 जनवरी की रात को ही पुणे और मुंबई में हिंदू महासभा, आरएसएस और अन्य हिंदूवादी संगठन से जुड़े लोगों और कार्यालयों पर हमले शुरू हो गए। डो कोएनराड एल्स्ट की पुस्तक why I killed the Mahatma के अनुसार इकतीस जनवरी की रात तक मुंबई में 15 और पुणे में 50 से अधिक हिंदू महासभा कार्यकर्ता, संघ के स्वयंसेवक और सामान्य नागरिक मारे दिए गए और बेहिसाब संपत्ति स्वाहा हो गई। एक फरवरी को दंगे और अधिक भड़के और अब यह पूरी तरह जातिवादी और ब्राह्मण विरोधी रंग ले चुका था। सतारा, कोल्हापुर और बेलगाम जैसे जिलों में चितपावन ब्राह्मणों की संपत्ति, फैक्ट्री, दुकानें इत्यादि जला दी गई। औरतों के बलात्कार हुए। सबसे अधिक हिंसा सांगली के पटवर्धन रियासत में जब नेहरू के भारत में गांधी की हत्या और गोडसे से जुड़ी एक कहानी प्रतिबंधित की गई। मुंबई में स्वातंत्र्य vir sawarkar के घर पर भी हमला हुआ। सावरकर तो बच गए, लेकिन उनके छोटे भाई डॉ नारायण राव सावरकर घायल हो गए और इसी घाव के कारण सन उन्नीस सौ उनचालीस में उनकी मृत्यु हो गई। नारायण राव एक स्वतंत्रता सेनानी और एक समाज सुधारक थे, लेकिन समाज से बदले में उन्हें पत्थर ही मिल सका। उस समय तक दंगों पर प्रेस की रिपोर्टिंग पर बहुत सारी बंदिशें थीं, लेकिन एक अनुमान के अनुसार मरने वालों की संख्या हजार से कम न थी। ये सब अहिंसा को अपने जीवन का मूल मंत्र मानने वाले गांधी के नाम पर हुआ। कोएनराड इन दंगों की तुलना सिख विरोधी दंगों से करते हैं। वे लिखते हैं कि जहां सिख विरोधी दंगों की सच्चाई देश वाकिफ है, वहीं महाराष्ट्र के इन दंगों की न कभी कोई चर्चा हुई और न किसी को कोई सजा मिली। ऐसा प्रतीत होता है कि महात्मा गांधी की हत्या को कांग्रेस के अंदर के ही एक धड़े ने एक राजनीतिक मौके के तौर पर देखा। गांधी के हस्तक्षेप से नेहरू प्रधानमंत्री तो बन गए थे, लेकिन पार्टी में उनकी खास नहीं चलती थी। कांग्रेस के दक्षिणपंथी हिंदूवादी धड़े के नेता सरदार पटेल थे। पटेल की कांग्रेस संगठन में जबरदस्त पकड़ थी, लेकिन सरदार पटेल के गृहमंत्री रहते हुए एक धुर दक्षिणपंथी द्वारा गांधी की हत्या हुई थी। नेहरू के करीबी नेताओं ने खुलेआम सरदार पर गांधी की सुरक्षा में लापरवाही बरतने का आरोप लगाया। कुछ लोगों ने दबी जुबान में सरदार को इस षड्यंत्र का हिस्सा तक बता दिया। कांग्रेस के अंदर के दक्षिणपंथियों को पछाड़ने के लिए नेहरू ने गांधी की हत्या को एक हथियार के रूप में इस्तेमाल किया। इसकी परिणाम सन 1950 में दिखा, जब दक्षिणपंथी माने जाने वाले पुरुषोत्तम दास टंडन को हटाकर नेहरू स्वयं ही कांग्रेस अध्यक्ष बन बैठे। यही कांग्रेस के अंदर नेहरू युग की औपचारिक शुरुआत थी।
मनोहर मलगांवकर की पुस्तक the man who killed Gandhi में गोडसे के वकील एलबी भोपतकर बताते हैं कि तत्कालीन सरकार के विधि मंत्री डॉ भीमराव अंबेडकर ने निजी रूप से उन्हें बताया था कि सबूत न होने के बावजूद नेहरू हर कीमत पर सावरकर को इस हत्याकांड से जोड़ना चाहते थे, क्योंकि एक बार Gandhi hatya kand में सावरकर गिरफ्तार हो जाते तो उनकी राजनीतिक चुनौती हमेशा के लिए समाप्त हो जाती। पूरे मुकदमे के दौरान पुलिस सावरकर के विरुद्ध किसी भी तरह का प्रमाण पेश करने में नाकाम रही, लेकिन आज भी सत्तर वर्ष बाद भी नेहरूवियन सेकुलरिज्म के पैरोकार सावरकर को Gandhi hatya में सह अभियुक्त बताते नहीं थकते। न्यायालय को दिए अपने बयान में Nathuram godse ने कहा कि सन 1932 में आरएसएस संस्थापक डॉ हेडगेवार के प्रभाव में वह संघ से जुड़ा था, लेकिन जब सन 1937 में vir sawarkar हिंदू महासभा के अध्यक्ष बने, तब गोडसे ने संघ से नाता तोड़कर हिंदू महासभा के साथ जाने का निश्चय किया। गोडसे मानते थे कि हिंदुओं के अधिकारों की रक्षा राजनीतिक कार्यक्रमों के माध्यम से ही हो सकती है। हिंदू महासभा ने भी गोडसे को महासभा के कार्यकर्ता के रूप में स्वीकार किया, लेकिन इसके बाद भी तत्कालीन सरकार ने आरएसएस को Gandhi hatya के षड्यंत्र का दोषी माना। यही नहीं, हिंदू महासभा पर तो कोई प्रतिबंध नहीं लगा, लेकिन आरएसएस, जिसके साथ गोडसे का पिछले 11 वर्षों से कोई संपर्क नहीं था, पर प्रतिबंध लगा दिया गया। प्रश्न उठता है कि संघ पर प्रतिबंध क्यों लगा और हिंदू महासभा पर क्यों नहीं? इसका कोई सीधा उत्तर तो नहीं है, लेकिन कुछ इस तरह समझा जा सकता है। वर्षों के काला पानी की सजा ने सावरकर के शरीर को कमजोर कर दिया था, इसलिए सावरकर ने हिंदू महासभा की कमान डॉ श्यामा प्रसाद मुखर्जी को सौंप दी थी। डॉ मुखर्जी गांधी और कांग्रेस के प्रति नरम माने जाते थे। सरदार पटेल के अनुरोध पर उन्होंने 1946 के चुनाव में हिंदू महासभा के गिने चुने उम्मीदवार ही उतारे थे और वे उम्मीदवार भी असफल रहे थे। लेकिन युवा और समर्पित प्रचारकों से लैस राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ तेजी से पूरे भारत में पांव पसार रही थी। विभाजन के बाद पश्चिमी पाकिस्तान से भारत पहुंचे शरणार्थियों की सेवा और सुरक्षा में अपना योगदान देकर संघ तेजी से लोकप्रिय हो रहा था। ऐसे में पतन की ओर अग्रसर हिंदू महासभा से ज्यादा बड़ा खतरा उत्थान की ओर अग्रसर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ था। ऐसे में संघ को ही प्रतिबंधित होना था, लेकिन तत्कालीन सत्ता प्रतिष्ठानों का अभी एक्सपोज होना बाकी था। अगस्त 1948 में Gandhi hatya के षड्यंत्रों से संघ के सदस्य बाइज्जत बरी हो गए। इसके बाद संघ प्रमुख गोलवलकर गुरुजी ने नेहरू को पत्र लिखकर संघ से प्रतिबंध हटाने की मांग की, लेकिन सरकार ने पहले तो आनाकानी की और फिर कई अपमानजनक शर्तें सामने रख दी। संघ प्रमुख का कहना।